हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल एवरीडे न्यू में। दोस्तों, Railway Group D के अभ्यर्थियों के लिए बहुत ही बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है रिजल्ट को लेकर। जी हां फ्रेंड्स, जैसा कि करोड़ों अभ्यर्थी उत्सुकता से वेट कर रहे थे कि रिजल्ट 13 फरवरी को आ जाएगा, जो कि रेलवे के चीफ एग्जीक्यूटिव अंगराज मोहन द्वारा अनाउंस किया गया था प्रेस मीट में कि 13 फरवरी तक आपका रिजल्ट है जो Railway Group D का आ जाएगा। ठीक दोस्तों, अभी अभी रेलवे अधिकारी द्वारा घोषणा किया गया है कि रिजल्ट तिथि जो है Railway Group D की पोस्टपोन हो चुकी है, बदल चुकी है। अब सत्रह फरवरी को ही Railway Group D का रिजल्ट आएगा। अब दोस्तों यहाँ पे बात कर लेंगे कि किस वजह से डेट को बदल दी गई है, यह भी हम लोग देख लेंगे क्या कारण रही कि आपकी डेट जो है यहाँ पे बदल दी गई है। तो चलिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिए और जो लोग इस चैनल पे नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन बटन को भी दबा दें, क्योंकि रेलवे भर्ती की पल पल की अपडेट आपको देते रहते हैं इस चैनल पे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मैंने द इंडियन एक्सप्रेस की ऑफिशियल न्यूज पोर्टल ओपन कर रखी है और इसी में आपका पूरा आर्टिकल पब्लिश है। चलिए देख लेते हैं। RRB railway group D result 2018-19 check new release date websites. अब इसी में देख लेते हैं आर्टिकल जो यहाँ पे पब्लिश है। The results of the RRB group D examinations will be declared by February 17 2019, यानी कि जो आरआरबी ग्रुप डी का रिजल्ट जारी होगा वो 17 फरवरी तक ही आपकी जारी होगी। The candidates who will get successful in the examination have to appear for the physical endurance test. जो कैंडिडेट यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएंगे, जिन कैंडिडेट्स का रिजल्ट में नाम आ जाएगा, उन कैंडिडेट्स को यहाँ पे फिजिकल इंड्योरेंस टेस्ट यानी कि पीईटी में यहाँ पे प्रवेश मिलेगा और फिजिकल एग्जाम दे पाएंगे। अब डेट देखना चाहो तो देख सकते हो 11 फरवरी को 2019, यहाँ पे छह बज के अड़तालीस मिनट यानी कि अभी अभी शाम सात बजे ही ये जारी हुई है। अब चलिए विस्तार में पूरे अच्छे तरीके से देख लेते हैं कि चीफ एग्जीक्यूटिव अंगराज मोहन ने क्या बोला प्रेस मीट में। The Railway Recruitment Board RRB will release the results of the Railway Group D recruitment examinations this week, यानी कि इस सप्ताह में आपकी जारी होगी Railway Group D की result. RRB official Angraj Mohan told Indian Express dot com Monday that the result of the Group D examination will be released by February 17. दोस्तों आज मंडे है और आज ही के डेट में प्रेस मीट रखी गई थी, तो इंडियन एक्सप्रेस डॉट कॉम से वार्तालाप के दौरान यहाँ पे आरआरबी के जो चीफ एग्जीक्यूटिव है अंगराज मोहन, इनका बोलना है कि जो Railway Group D का रिजल्ट है वो 17 फरवरी को जारी की जाएगी। जैसा कि आप सबों को मालूम है कि पहले अंगराज मोहन द्वारा यहाँ पे 13 फरवरी को डेट रखी गई थी कि 13 फरवरी को आ जाएगी, अब यहाँ पे 17 फरवरी इनके द्वारा ही बोला गया है। तो आखिर क्यों बोला गया है इसको आगे यहाँ पे बताया गया है। Taking into consideration the number of candidates, आप सभी को पता है कि लगभग 1.1 करोड़ अभ्यर्थी एग्जाम दिए हैं, तो बहुत ज्यादा कैंडिडेट्स हैं। The board is taking time and precautions to release error free results, यानी कि बोर्ड यहाँ पे टाइम ले रही है, अच्छे से प्रिकॉशंस ले रही है सभी चीज, ताकि आपका जो रिजल्ट हो एरर फ्री हो, कोई भी दिक्कत ना हो, कोई कैंडिडेट्स ऐसे भी ना हो जिनका वहां पे सिलेक्शन हो रहा हो और वहां पे रिजल्ट में उनका नाम नहीं है। सब कुछ अच्छे तरीके से देखा जा रहा है।
The results of RRB Group D examination will be released by Sunday February 17 2019 Mohan said. यानी कि जो आपका रिजल्ट है Railway Group D का, वो 17 फरवरी 2019 को ही संडे के दिन आएगा। अब आपको बता दूं दोस्तों कि आज के डेट में एएलपी टेक्नीशियन का सीबीटी टू का आंसर की का लिंक दोस्तों Officially एक्टिवेट करवा दिया गया है और उसमें आंसर की चेक करना है लोगों को और ऑब्जेक्शन भी करना है और ये डेट 11 से लेकर 14 तारीख तक रखा गया है। तो ये भी एक मेन कारण हो सकता है दोस्तों आपका जो है रिजल्ट डेट को बढ़ाने के कारण या फिर पोस्टपोन करने हेतु, क्योंकि दोस्तों आपका यहाँ पे देखिए लगभग सैंतीस लाख कैंडिडेट हैं जो कि एएलपी सीबीटी टू में बैठे हैं। अब सैंतीस लाख कैंडिडेट को यहाँ पे आंसर की चेक करना है, इनको ऑब्जेक्शन भी करना है और Railway Group D में लगभग एक पॉइंट एक करोड़ अभ्यर्थी हैं। अब सभी कैंडिडेट यहाँ पे रिजल्ट चेक करेंगे और सैंतीस लाख यहाँ पे आंसर की चेक करेंगे तो बिल्कुल भी संभव नहीं है कि आपका वेबसाइट क्रैश ना हो। वेबसाइट जरूर क्रैश हो जाएगा पूरा और इसलिए ना एएलपी वाले अच्छा से अपना आंसर की चेक कर पाएंगे, ना ही आप लोग रिजल्ट चेक कर पाइएगा। तो मेन मैटर तो यह है दोस्तों कि आपका एएलपी का आंसर की का लिंक एक्टिव हो चुका है, इसके लिए आपका डेट जो है खिसका दिया गया है, पोस्टपोन कर दिया गया है, बढ़ा दिया है। अब सत्रह तारीख को ही आपका रिजल्ट आने वाला है Railway Group D का। तो बस अंगराज मोहन द्वारा अभी तक यही अपडेट है कि सत्रह तारीख को आपका रिजल्ट आने वाला है, पोस्टपोन कर दिया गया है। तो जिस तरह से आप लोगों ने पहले वेट किया ठीक उसी तरह से कम से कम पांच से छह दिन आप लोग वेट कर लीजिए। चलिए, वीडियो अच्छी लगी हो तो जरूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों के साथ, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके पल पल की अपडेट के लिए जुड़े रहिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।